क्यों दिवाली से पहले घर से तुरंत हटा देनी चाहिए 5 ऐसी अशुभ चीजें? कौन सी हैं वो अशुभ चीजें, क्यों हटा देनी चाहिए? क्या आपके घर महालक्ष्मी नहीं आती है? क्या आप कंगाल रहते हो? तो ये वीडियो आप अंत तक का जरूर देख लीजिए। I hope कि आप वीडियो के एंड तक समझ जाओगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पप्पू दीक्षित, आप देख रहे हैं यूट्यूब का चैनल Rochak Shala. दोस्तों, अगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि वीडियो में आगे आपको बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। सबसे पहले आप सभी लोगों को मेरी ओर से happy Diwali in advance. हे दोस्तों, कार्तिक कृष्ण पक्ष अमावस्या की तिथि को मनाए जाने वाले दिवाली का त्योहार विशेष रूप से माता लक्ष्मी की आराधना के लिए होता है। इस बार 7 नवंबर को दिवाली मनाई जाएगी। दीपावली आने से पहले इसकी तैयारियां काफी दिनों पहले से होने लगती हैं। सुख समृद्धि की कामना के लिए प्रत्येक व्यक्ति हर साल दीपावली पर अपने घर की साफ सफाई जरूर करता है, ताकि धन की देवी लक्ष्मी उनके घर वास करे और उनकी आर्थिक परेशानियां दूर हों। ऐसे में माना जाता है कि मां लक्ष्मी ऐसे घर नहीं जाती है जहां पर गंदगी और अशुभ चीजें रहती हैं। एक बार फिर रिपीट कर दूं, जहां पर गंदगी और अशुभ चीजें रहती हैं वहां मां लक्ष्मी का वास नहीं होता है। दोस्तों, मां लक्ष्मी को साफ सफाई बहुत पसंद होती है। ज्योतिष और वास्तुशास्त्र के अनुसार दीपावली पर घर में टूटी फूटी चीजें नहीं होनी चाहिए। और क्या नहीं होना चाहिए? खराब इलेक्ट्रॉनिक सामान। दोस्तों, यदि आपके घर में कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान खराब पड़े हैं तो उसे बनवाकर दोबारा इस्तेमाल में लें या दीपावली से पहले अपने घर से बाहर करना बिल्कुल ना भूलें। खराब पड़े ये बिजली का सामान आपकी सेहत और सौभाग्य दोनों के लिए अशुभ होते हैं। इसके अलावा दोस्तों, क्या टूटे हुए शीशे की चीजें रखना चाहिए या नहीं? तो दोस्तों, यदि आपके घर के किसी कोने में टूटा हुआ शीशा रखा है या फिर आपकी खिड़की में टूटे हुए शीशे लगे हैं तो उसे तुरंत घर से बाहर करें और उसकी जगह नया शीशा लगवाएं। घर पर टूटा शीशा रखना अशुभ होता है। इसके अलावा दोस्तों, मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए क्या करना है, वो है कि आप छत के हिस्सों को साफ सुथरा रखें। दोस्तों, इस दिवाली से पहले घर की छत को साफ करें और पहले से पड़ा हुआ कूड़ा कबाड़ा या प्रयोग में ना लाया जाने वाला सामान घर से बाहर कर दें। इसके बाद दोस्तों, एक बात और मैं आपको बताना चाहूंगा, वो है खंडित मूर्तियों के बारे में। दोस्तों, कभी भी भूलकर किसी देवी देवताओं की खंडित मूर्तियां या तस्वीर की पूजा नहीं करनी चाहिए। दुर्भाग्य को दूर करने के लिए दिवाली से पहले ऐसी फोटो और मूर्तियों को जरूर किसी पवित्र स्थान में ले जाकर दबा दें। और दोस्तों, बंद पड़ी घड़ी को हटा दें। दोस्तों, वास्तु के अनुसार घड़ी आपके प्रगति का प्रतीक होती है। ऐसे में बंद घड़ी निश्चित रूप से आपकी उन्नति में बाधक है। इसलिए यदि घर में खराब घड़ी है तो उसे दिवाली से पहले जरूर घर से बाहर निकाल दें। उम्मीद है कि दोस्तों आज के इस वीडियो में आप जान गए होंगे कि दिवाली से पहले आपको क्या-क्या चीजें हटा देनी चाहिए। दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि धनतेरस के दिन आपको क्या सामान खरीदना चाहिए, क्या चीजें होती हैं शुभ, तो वो वीडियो मैंने ऑलरेडी पोस्ट कर दिया है। आपको लिंक इसका आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें और एक बार कमेंट में बोलें जय महालक्ष्मी।